दोस्तों यश का ये पेज देखते हैं, नीचे वाली पतंग देखिए, राइट साइड वाली नीचे से, अपोनेंट ने देखिए लेफ़्ट साइड वाली है, थोड़ा सा खड़ा किया, गद्दा दिखाया है, थपका है नीचे की तरफ़ और इस बार झोल लग गया अपोनेंट का। मज़ा नहीं आया इस बार, लेकिन शानदार पेज काट दिया यहाँ पे अपोनेंट ने इस बार। बाहुबली का गेम लड़ रहा है, ये देखिए हमारे यश, पीछे गोलू भाई हैं।
I am suffering for fever.
<laughs> Fever के होने के बावजूद बढ़िया बढ़िया पतंगे काटी हैं। गोलू भाई अच्छा है मैं फ़िलहाल। <laughs> सोचे थे कि मैं बोलूँगा नहीं, लेकिन सब बोलूँगा भाई। ये है सौरभ, और वो देखिए चौक की टीम खड़ी है, चौक काइट क्लब हमारी, और बढ़िया पतंगे लड़ रही हैं। आइए दो तीन पेज दिखाते हैं अच्छे पेज बहुत ही अच्छे रेंज में हो रहा है। सौरभ का पेज ऊपर से है, मैं जस्ट उनके पीछे खड़ा हूँ। ये लीजिए, ऊपर की तरफ़ से बढ़ते हुए सौरभ की पतंग देखिए राइट साइड वाली है। चलिए रखा गद्दा, उन्होंने पतंग चलाई, थोड़ा सा बाहर दिखाया। सौरभ ने बिल्कुल मुड्डा बदला, बिल्कुल नीचे का गद्दा झटक रहे थे, झटकना नहीं था, पूरा पूरा गद्दा मारना था नीचे की तरफ़। अच्छा पेज बिल्कुल बेहर लेके काटा है अपोनेंट, वो देखिए खड़े हुए हैं यहाँ पे। अगला पेज लेने जा रहे हैं यश, देखते हैं इनका पेज। और जो प्लेयर अपोनेंट है वो देखिए वहाँ कहीं, वो देखिए वहाँ पे हैं, चौक काइट क्लब से हैं वो। सौरभ अभी कटे हैं, हाथ फंस गया था, गद्दा उतारे नहीं, वहीं झटक दिया उन्होंने, बिल्कुल बाहर खींच के काट दिया था, सिर्फ गद्दा मारना था सीधा सीधा, जो कि मारने वाले थे। यहाँ देखिए चौक काइट क्लब के प्लेयर्स हैं सारे, बढ़िया पतंग लड़ा रहे हैं सब। आइए दोस्तों यश का पेज देख रहे हैं, ऊपर वाली जो पतंग चलती चली आ रही है देखिए राइट साइड, ये यश की है, बिल्कुल खड़ी खड़ी पतंग जो है अंदर की तरफ बढ़ते हुए, वो भी थोड़ा बाहर निकालते हुए, थोड़ा और क्लोज कर दे रहा हूँ। चलिए ठीक है, थोड़ा सा बाहर लिया यश ने, हल्की सी बाहर ली, उन्होंने पतंग को चलाया, गद्दा बाहर को भरा है, बहुत बढ़िया पेच काट दिया। मुझसे बस लड़ने ही वाले थे कि मुझे हटना पड़ा, और बढ़िया पेच काटा है यहाँ पे यश ने, बिल्कुल गद्दा मारा है, शानदार। दोस्तों ये पेज देखते हैं, नीचे वाली पतंग राइट साइड वाली यश की है, अपोनेंट की पतंग बाहर से अंदर आती हुई। चलिए यश ने बिल्कुल खड़ी खड़ी पतंग ले ली, उन्होंने थोड़ा सा अंदर दिखाया, यश ने भर्रा छोड़ा ताकि पतंग बचे, थोड़ा सा यश ने नीचे किया पतंग। चलिए अब अंदर की तरफ यश बढ़ते हुए और अंदर बढ़ते हुए देखिए पतंग दिख रही होगी आपकी यश की। अपोनेंट देखिए लेफ्ट साइड से बाहर की तरफ गद्दा दिखाया है, यश ने थोड़ा सा बाहर दिखाया, पतंग को रोकी, बिल्कुल क्रॉस पट पे मारा है, उनकी पतंग घूम के अंदर आती हुई बहुत ज्यादा ताकत लगा के खींच दिया है। अंदर पतंग आने के बावजूद भी अगर आप ताकत लगाएँगे तो ताकत से आप कुछ भी काट सकते हैं।
आजा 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 जल्दी आ।
अगला पेज यश से, ये देखिए भाई लेने आ रहे हैं, मुस्कुराते हुए हमारे भाई, ऊपर का पेज लड़ा रहे हैं। आइए ये यश है, आइए पेज की तरफ।
यहाँ पे ऐसे। चलिए, नीचे की तरफ़ से पेज फेरते हुए यश, राइट साइड वाली पतंग देखिए, नीचे वाली जो है, जो चला रहे हैं तेज तेज ऊपर करते जा रहे हैं, ये यश की है। और लेफ़्ट साइड वाली पतंग देखिए, स्क्रीन पे लेफ़्ट साइड देखिए, ये ऊपर से है, जो अभी मैंने भाई को दिखाया। चलिए, यश ने थोड़ा सा बाहर किया, पतंग काफ़ी ऊँचे दिया, उन्होंने गद्दा नीचे की तरफ़ बनाया, यश ने अभी पत... चलिए सीधा सीधा झटक रहे हैं, कोई फ़ायदा नहीं हुआ। कोई फ़ायदा नहीं हुआ क्योंकि झटकना नहीं था, या तो क्रॉस पे बिल्कुल खींच देते या फिर पट पे झटकना था यहाँ पे, सीधा मुड्डा नहीं झटकना था, कहीं ना कहीं झोल ऊपर आया जो उसी पे गद्दा पड़ा हमारे भाई का। ये देखिए कहाँ गए, ये रहे। आइए दोस्तों, गोलू भाई का इस बार पेज देखते हैं। गोलू भाई पेज ऊपर से ले रहे हैं। लेफ़्ट साइड वाली पतंग देखिए, अपोनेंट के नीचे से आई हुई, एक पतंग नीचे उड़ रही है पेड़ के ऊपर, वो नहीं। चलिए बढ़िया, गोलू भाई की पतंग देखिए, राइट साइड वाली ऊपर ऊपर लगी हुई है, अपोनेंट काफ़ी ज़्यादा अंदर की तरफ आते हुए। चलिए सही है,
मैं इनको नहीं ये तो खतरनाक खिलाड़ी है।
कहाँ पाते हैं?
ठीक है। चलिए गोलू भाई ने गद्दा बनाया, उन्होंने सीधा खड़ा खींचा है, गोलू भाई ने भी सीधा खड़ा खींचा, उन्होंने थपकना है, बहुत अच्छा पेच काटा है यहाँ पे मनोज भाई ने, बहुत ही शानदार थपक के बिल्कुल खड़ा खड़ा काट दिया है। आज लगता है गोलू भाई का दिन नहीं है, आज रात होगी पार्टी। <laughs> ये दोस्तों समीर भाई का पेज देखते हुए ऊपर से रखते हुए अपोनेंट देखिए लेफ्ट साइड है, नीचे से समीर भाई ने अंदर का मुड्ढा लेके झटका है, तेज झटक रहे थे लेकिन उन्होंने पतंग अपनी टिका ली आसमान में और खुद रगड़ती हुई पतंग चली गई समीर भाई की। बढ़िया पेज काटते हुए मनोज भाई हमारे। आइए दोस्तों ये पेज देखते हैं सौरभ का। सौरभ की पतंग देखिए ये वाली है, ऊपर से है, मनोज भाई की नीचे से ये वाली है। ऐसे देखिए दोनों दिखेंगे, तीनों। चलिए गद्दा मारा है पूरी तरह से, गद्दा भर दिया, वो झटक रहे हैं और वो कटी सौरभ की पतंग, बढ़िया झटक के काट रहे हैं, सिर्फ झटक रहे हैं हमारे मनोज भाई। और लगातार चार पतंग काट दिए मनोज भाई ने लगता है, बिल्कुल। ये देखिए मनोज भाई। आइए दोस्तों इस बार यश लेंगे मनोज भाई से पेच। चलिए देखते हैं क्या होता है। यश मनोज भाई देखिए लेफ्ट साइड वाली नीचे की तरफ है, लेफ्ट साइड देखिए नीचे की तरफ से है। चलिए यश ने रखा और रखा, करीब जा रहे हैं यश करीब करते हुए। चलिए बिल्कुल रखा है उन्होंने, फिर खड़ा खींचा है यश ने, बाहर डबल की तरह खींचा है, पूरा खींचते चले जा रहे हैं, खींचते चले जा रहे हैं और वो काटे हैं, बढ़िया पेच काटा है। थोड़ी सी जगह की दिक्कत हो रही है। देखिए मनोज भाई भी बिल्कुल यहाँ खड़े हैं और यश भी यहाँ ही पे हैं।
पता मेरी डबल हो गई थी।
पतंग डबल हो गई थी, उन्होंने पतंग को रोक लिया, अपना ही खींच के रगड़ के कहीं ना कहीं हमारे यश कट गए। पांच पतंगे काट चुके हैं, क्या होगा, नौ कट जाएंगे क्या?
जो छोटे पेच लड़ाएगा डेढ़ सौ पे उसको इस तरह हाल होगा। चीर दूँगा, फाड़ दूँगा, फाड़ दे, फाड़ दे इसको। <laughs> यही वो प्लेयर है जो छोटे पेच लड़ा रहा था, व्हाइट वाला। इसको फाड़, हाँ चीर दे।
चीर दे ऐसे गंदे खिलाड़ियों को। चीर दे चीर दे रहा
आइए दोस्तों देखते हैं ऊपर का पेड़ ले रहे हैं समीर भाई। ये रहे हैं समीर भाई की पतंग। थोड़ी सी बढ़ करके रखी है अभी भी मनोज भाई ने। चलिए बाहर की तरफ़ लिया है। और ये तो कट जाएँगे आराम से, क्योंकि पतंग उनके अंदर खींच रही है, ये ध्यान देना था। बाहर खींचेंगे तो आप ही रगड़ेंगे, यही हुआ। पाँच पतंगे अब काट दी है कहीं ना कहीं हमारे मनोज भाई ने। वो देखिए मनोज भाई, चौक काइट क्लब से।
I am suffering from 101 temperature fever. Still, I am flying kite.
अंदर माता सकते हैं। तो ये आपने उसे उठाया है बाहर क्यों? उसी को
अंदर अभी अंदर ही कटेगा।
अब बेटा तुम जाओ यार पटंग पटंग मार।
आइए दोस्तों, सौरभ का पेज देखते हैं, नीचे से बढ़े हुए हैं। ये देखिए सौरभ। और अपोनेंट की पतंग देखिए लेफ़्ट साइड वाली है। चलिए, पतंग बिल्कुल सीधी सीधी ऊपर कर रखी है। उन्होंने गद्दा दिखाया है, मुड्ढा अंदर आ रहा है। इसने बाहर खींचने की गलती की है, बाहर नहीं खींचना है। जब भी पतंग अंदर मुड़े थपक लीजिए, यहाँ पे थपकना।
प्रभु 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 लखनऊ अभी बचे में खाली।
तो ये है
इनका ही लोग का फायदा हमारे।
चौक काइट क्लब बढ़िया पेज लड़े आज बहुत मज़ा आया। और मनोज भाई तो देखिए आप <laughs> इन्होंने छह पतंग काट दी थी वो तो यश ने गद्दा मार दिया। नहीं तो हमने कहा कि आप तो नवा काटा मनोज जी ने। यही मनोज जी हैं हमारे हीरा लाल जी के बेटे हैं स्वर्गीय हीरा लाल जी का। शानदार पतंगें इनकी बनती है तो बहुत अच्छी बन रही है। <laughs>